नमस्कार, TOPPERS CLUB IAS academy में आपका स्वागत है। आज हमारा अध्ययन का जो विषय है हिंदी साहित्य, जो कि TGT, PGT और सुपर टेट जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। हम इसमें एक क्रमबद्ध तरीके से वीडियो बनाएंगे। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसी वीडियो से हम अपने टेलीग्राम चैनल पर टेस्ट लेंगे। हम देख लेते हैं आज हमारा ये जो टॉपिक है किस किस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और क्या इसे पूछा जा सकता है। सबसे पहले देखिए, हिंदी साहित्य हमारा विषय है और इसमें TGT, PGT, साथ ही और इसमें जो अभी जो एस्टेट जो वाला जो सेक्शन चल रहा है, यानी एडेड का जो क्लास वाला, एडेड वाली जो क्लास है, एग्जाम है, परीक्षा है, उसके लिए भी ये क्लास आपको महत्वपूर्ण होगी। हम अगर आपने सबसे पहले कि हमारा जो चैनल है TOPPERS CLUB IAS academy, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस पे आपको सारे वीडियो और पीडीएफ मिलती रहेंगी। और इसी नाम से हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी है, आप उसे डाउनलोड वहां कर सकते हैं, वहां पर भी आपको वीडियो और नोट्स और क्विज मिलती रहेंगी। नेक्स्ट देखते हैं, सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास की बात कर लेते हैं। हिंदी साहित्य का जो इतिहास है वो सबसे पहले किसने लिखा, यहाँ से कई बार क्वेश्चन हुए। मैं सारी चीज को एक विधिवत तरीके से समझाऊंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन कब पूछे गए हैं, किस एग्जाम में पूछे गए हैं और उससे संभावित क्या पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास हम देख लेते हैं। हिंदी जो साहित्य का इतिहास आपके सिलेबस में, चाहे वो TGT हो, PGT हो, चाहे एडेड हो, उसमें शामिल है। हमारा हिंदी साहित्य का इतिहास सबसे पहले गार्सा दा तासी, एक फ्रेंच विद्वान थे, उन्होंने लिखा था। गार्सा दा तासी, अ, ये है, आप कलम लेके बैठ जाइएगा, कुछ चीज़ें मैं नोट करने के लिए बोलूँगा ताकि आप उसे नोट भी कर सकते हैं। हालांकि नोट्स में आपको सब मिल जाएगा, लेकिन अपने नोट्स बनाने बहुत जरूरी रहते हैं। इन्होंने गार्सा दा तासी ने क्या किया कि एक पुस्तक फ्रेंच भाषा में लिखी, फ्रेंच भाषा में लिखी और वो हिंदी साहित्य के लिए लिखी थी। तो ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि इनकी पुस्तक का नाम क्या था। इनकी पुस्तक का नाम था इस्तवार, इस्तवार दाला द ला लिटरेचर, लिटरेचर, रेचुअर एंदुई ए हिंदुस्तानी। ध्यान रखिएगा, इनकी जो पुस्तक का नाम क्या है, इस्तवार द ला लिटरेचर एंदुई हिंदुस्तानी है।
अपनी इस पुस्तक में इन्होंने क्या किया, यह पुस्तक जो थी ये दो भागों में प्रकाशित हुई। पहला भाग अठारह सौ उनतालीस में प्रकाशित हुआ और दूसरा भाग जो अठारह सौ सैंतालीस में प्रकाशित हुआ है, जो कि आप नोट कर सकते हैं कि अठारह सौ उनतालीस में इसका पहला संस्करण आया है और दूसरा अठारह सौ सैंतालीस ईस्वी में इसका दूसरा भाग प्रकाशित हुआ था। इसमें क्या है कि हिंदी और उर्दू के दोनों कवियों को शामिल किया गया है। कौन कौन से? हिंदी में जो गार्सा तासी है, इन्होंने अपनी इस पुस्तक में हिंदी कवियों का और उर्दू कवियों का उल्लेख किया है। टोटल कुल कवि इन्होंने 738, कितने कवि? 738 कवियों का उल्लेख किया है, जो कि लिखा भी होगा ये है 738 कवियों का उल्लेख किया है, जिसमें बहत्तर जो हैं, जो बहत्तर जो हैं वो कैसे, बहत्तर है वो आपके हिंदी कवि हैं। कितने? बहत्तर आपके हिंदी कवि हैं। तो अब टोटल 738 हैं, तो शेष कितने बचे? 738 में से आप घटा दीजिए कितना, बहत्तर, तो बचा छह और तेरह में से छह, छह सौ छियासठ, यानी जो उर्दू के कवि हैं उनकी संख्या छह सौ छियासठ है, लिखा भी है। तो इस तरह से मैंने आपको बताया कि इसमें 738 टोटल कवि थे, जिसमें से बहत्तर आपके हिंदी के कवि थे और शेष उर्दू के कवि थे। अब डॉक्टर लक्ष्मी सागर ने क्या किया? डॉक्टर लक्ष्मी सागर ने इस ग्रंथ का हिंदी में अनुवाद किया और उसका अनुवाद किया एंदुई साहित्य का, सॉरी हिंदुई साहित्य का इतिहास। ध्यान रखना, यहां पर जो वर्ड यूज किया गया है वो हिंदुई है, हिंदी नहीं है, कंफ्यूजन नहीं करना है। और ये उन्नीस सौ बावन में जब वो भारत में आम चुनाव चल रहे थे, पहले आम चुनाव थे आजादी के बाद, तब ये उस वक्त प्रकाशित हुआ था। यह पुस्तक कौन सी है? इस्तवार द ला लिटरेचर एंदुई ए हिंदुस्तानी। अब इसमें देखिए ये फ्रेंच में है, तो यहां पर एक एंदुई है। एंदुई हिंदवी के लिए क्या है? हिंदी के लिए नहीं है। जो एंदुई शब्द है वो हिंदवी के लिए किया गया है और जो हिंदुस्तानी है वो हिंदुस्तानी के लिए प्रयोग किया गया है। तो यहां से कई बार क्वेश्चन पूछा है, देख लेते हैं कौन कौन से इससे क्वेश्चन पूछे गए हैं। इस ग्रंथ का नाम पूछा कि गार्सा दा तासी ने अपने ग्रंथ कौन से ग्रंथ की रचना की कि, तो उसका आंसर इस्तवार दला लिटरेचर एंदुई ए हिंदुस्तानी हो जाएगा। इसका पहला संस्करण कब आया, ये क्वेश्चन आया अठारह सौ उनतालीस में आया। साथ ही हिंदी का अनुवाद किसने किया, तो एन, इसका इस पुस्तक का हिंदुई साहित्य का इतिहास नाम से किसने किया था, डॉक्टर लक्ष्मी सागर बास ने किया था। दूसरी बार इसका जो संस्करण आया था वो अठारह सौ सैंतालीस में आया। यह भी क्वेश्चन पूछा गया कि इसमें कुल कवियों की संख्या कितनी है, सात सौ अड़तीस है। हिंदी के कवि कितने, बहत्तर है और उर्दू के कवि छह सौ छियासठ है, नहीं लिखा है, नोट कर लीजिएगा, छह सौ छियासठ है, सिक्स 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 यानी ट्रिपल सिक्स है। उसके बाद देखिए हिंदी भाषा में, चूंकि फ्रेंच में था, हिंदी भाषा में एक आरंभ एक व्यक्ति है महेश चंद्र शुक्ल, महेश दत्त शुक्ल है, ठीक है। इन्होंने क्या किया, हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन की परंपरा में हिंदी में पहली बार प्रयास किया। हिंदी भाषा में लिखा प्रथम ग्रंथ जो इतिहास का है वो श्री महेश दत्त शुक्ल का है। हालांकि इसमें वो विविधता नहीं है जैसा कि एक ऐतिहासिक ग्रंथों में होती है। इन्होंने लिखा भाषा काव्य संग्रह। भाषा काव्य संग्रह है जो जिसका प्रकाशन अठारह सौ तिहत्तर में हुआ। अठारह सौ तिहत्तर वही समय है जब महाराष्ट्र में सत्यशोधक समाज की जो स्थापना है वो ज्योतिबा फूले करते हैं। अब यहां से देखिए ये कहां से प्रकाशित हुआ, ये भी क्वेश्चन पूछा गया। तो इनका जो भाषा काव्य संग्रह है वो उत्तर प्रदेश की वर्तमान जो राजधानी है वो लखनऊ में प्रकाशित हुआ था। और कब प्रकाशित हुआ तब ये भी डेट पूछी गई है, तो अठारह सौ तिहत्तर में। दूसरा महत्वपूर्ण जो ग्रंथ है वो शिव सिंह सेंगर का है, शिव सिंह सेंगर का है और ये क्वेश्चन आ भी सकता है। इन्होंने लिखा शिव सिंह सरोज। कौन सी लिखी? शिव सिंह सरोज है, ठाकुर शिव सिंह सेंगर है। अब देखिए इन्होंने क्या किया, इन्हों इनके इस जो ग्रंथ का जो प्रकाशन है वो अठारह सौ तिरासी में हुआ। कब हुआ? अठारह सौ तिरासी में। आप भी नोट करते रहिए क्योंकि यहाँ तो चलेगा है, आप हैंड रिटन लिखेंगे तो आपको माइंड में ये फिगर बनते चले जाएंगे और जब भी एग्जाम हॉल में तो ये सब चीज़ें आपकी डेटा याद रहेंगे। तो ये अठारह सौ तिरासी में क्या हुआ, इस ग्रंथ का प्रकाशन हुआ। अब ये कवि की जगह क्या यूज करते हैं, ये भाषा कवि, एक वर्ड यूज करते हैं भाषा कवि, यानी इन्होंने कहा भाषा कवि। और ये टोटल कितने भाषा कवियों का उल्लेख करते हैं, आठ सौ अड़तीस भाषा कवियों का उल्लेख करते हैं। यहां से क्वेश्चन आया, प्रकाशन वर्ष इनका, इनकी जो पुस्तक है वो है शिव सिंह सरोज, अठारह सौ तिरासी में प्रकाशित हुई। अठारह आठ सौ अड़तीस जो उसमें कुल कवि हैं और इसकी जो मूलतः भाषा है वो आपकी हिंदी है। यहां से नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रयास किया था मौलवी करीमुद्दीन और इन्होंने लिखा तज़किरा ए सोराई हिंदी। क्या लिखा इन्होंने? मौलवी करीमुद्दीन ने लिखा तज़किरा ई सोराई हिंदी है। 1848 में जब डलहौजी यहां पर आया था, डलहौजी नया नया बना हुआ था, उसी के समय पर मौलवी करीमुद्दीन द्वारा लिखा गया और इसमें जो कवियों की संख्या है वो है 1004। यह भी क्वेश्चन पूछा गया था कि ये ग्रंथ किस गवर्नर जनरल के समय लिखा गया, तो आंसर आपका हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी है। साथ ही यह पूछ ले कि इसमें हिंदी के कितने कवि हैं, तो इसमें हिंदी के जो हैं वो बासठ कवि हैं। कितने हैं? बासठ कवि हैं और टोटल कवियों की जो संख्या है वो एक हजार चार है। ये पहला ग्रंथ है जिसमें कालक्रम को ध्यान में रखा गया है, यानी जो हमारे कवि हैं उनके कालक्रम जीवन के हिसाब से लिखा गया है। तो ये प्रथम ग्रंथ है जिसमें कालक्रम को ध्यान में रखा गया है। नेक्स्ट देखते हैं कि अठारह सौ अठासी में महत्वपूर्ण जो आया, जॉर्ज ग्रियर्सन का नाम आता है, जिन्होंने हिंदी जो साहित्य का पहला काल विभाजन किया था, जॉर्ज ग्रियर्सन। और चूंकि वो उनका जो संबंध था जो बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी थी, जो कि <clears throat> कलकत्ता में स्थापित थी। तो वहाँ से ये जुड़े हुए थे और इन्होंने जो पुस्तक लिखी, इन्होंने जो पुस्तक लिखी उसका नाम है the modern vernacular literature of Hindustan. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ये पूछा जा सकता है। और साथ ही ये भी पूछा जा सकता है कि इनका संबंध कब है। इनका जो, जो 1888 में इनकी ये पुस्तक आई है the modern vernacular literature of Hindustani, Hindustan. और यह भी पूछा सकता है एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक कौन थे, तो एशियाटिक सोसाइटी के संस्थापक विलियम जोन्स थे। कौन थे? विलियम जोन्स थे। ठीक है, अब पुस्तक का नाम हो गया। और ध्यान रखिएगा वास्तविक अर्थों में अगर हिंदुस्तान का बाकी सार्थक दृष्टि से देखा जाए तो हिंदी साहित्य का इसको पहला ग्रंथ माना जाता है। इनमें इन्होंने अपने नौ सौ बावन कवियों, nine five two, nine five two कवियों का उल्लेख किया है। देखिए किसी भी ग्रंथ में जितने कवि मैंने आपको ऐतिहासिक ग्रंथ है उसमें कवियों की संख्या पूछी जाती रही है। इसमें कितने कवि हैं? नौ सौ बावन कवि का उल्लेख इन्होंने अपने इस ग्रंथ में किया है। डॉक्टर जो किशोरी लाल थे, डॉक्टर किशोरी लाल गुप्ता ने क्या किया, इसका हिंदी में अनुवाद किया और नाम क्या किया, हिंदी साहित्य का प्रथम इतिहास। इस शीर्षक से इन्होंने इसका हिंदी में अनुवाद किया जो कि उन, उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ। यह वो समय था जब उत, हमारे देश में बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया था। तो देखिए इनकी सबसे महत्वपूर्ण है, इन्होंने भक्ति काल को हिंदी साहित्य का स्वर्ण काल माना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट कर सकते हैं कि हिंदी साहित्य का हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग भक्ति काल को किसने कहा, तो उसका होता है जॉर्ज ग्रियर्सन। यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारतीय साहित्य का जो, हिंदी साहित्य का जो प्रथम काल विभाजन है वो किसके द्वारा किया गया, उसका भी आंसर जॉर्ज ग्रियर्सन है। आगे चलते हैं नेक्स्ट में। अब मिश्र बंधु विनोद, भैया इतना इंपॉर्टेंट है। मिश्र बंधु ये तीन भाई थे और इन्होंने मिलकर के एक किताब लिखी है इस मिश्र बंधु विनोद, और इसमें इन तीनों भाइयों की रचनाओं मतलब जो साहित्य है वो देखने को मिलता है। और मिश्र बंधु में है कौन कौन है, ये इनका बहुत है, तो गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी। कौन कौन से हैं? गणेश बिहारी, श्याम बिहारी और सुखदेव बिहारी। यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सा मिश्र बंधु भाई नहीं है, तो इसमें तीनों का नाम दिया था, चौथे में कोई भी आपका दे सकते हैं। ठीक है, साथ ही ये चार भागों में, ये जो ग्रंथ था आपके चार भागों में विभक्त था और इसके तीन भाग का जो प्रकाशन है वो 1913 में, जब उन्नीस सौ तेरह की साल वो साल है जब रविन्द्रनाथ टैगोर को गीतांजलि के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। उसी साल मिश्र बंधु विनोद के क्या हुए, तीन भाग प्रकाशित हुए। चौथा भाग 1934 में प्रकाशित हुआ। कब हुआ? 1934 में प्रकाशित हुआ। मिश्र बंधु विनोद है, यह इतना महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इसमें चार हजार पाँच सौ इक्यावन एग्जैक्ट यही है, लेकिन कभी-कभी क्या है 5000 करके भी आंसर आया है कि मिश्र बंधु विनोद ने लगभग कितने कवियों का उल्लेख किया है, तो 5000 आया, लेकिन एग्जैक्ट है चार हजार पाँच सौ इक्यानवे। तो मिश्र बंधु जो विनोद पुस्तक है वो क्या है कि इसमें रामचंद्र शुक्ल ने भी जो रीतिकाल के कवि लिए और बहुत से कवियों ने और साहित्यकारों ने अपनी रचना के लिए जो कच्चा चिट्ठा प्राप्त किया, कच्चा माल, कच्चा माल जो प्राप्त किया था वो इसी ग्रंथ से लिया है। तो <clears throat> अब इसमें रामचंद्र शुक्ल का आता है मेन। अब रामचंद्र जो शुक्ल हैं, ध्यान रखिएगा, इनका जो इतिहास है बहुत इंपॉर्टेंट है। एक एक बात पर हम गौर से करेंगे, हम डिस्कस करेंगे, नोट करेंगे, और कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में आप लिख करके देंगे। सच्चे अर्थों में अगर देखा जाए तो हिंदी इतिहास की जो साहित्य की परंपरा है, जो एक सिद्धांत रूप से अगर देखा जाए तो उसका जो प्रयास किया है वो रामचंद्र शुक्ल ने किया है। रामचंद्र शुक्ल ने लिखा हिंदी साहित्य का इतिहास। क्या लिखा? हिंदी साहित्य का इतिहास। इसको छापा था नागरी प्रचारणी सभा काशी ने और सन थी उन्नीस सौ उनतीस में। उन्नीस सौ उनतीस में ध्यान रखिएगा, इसमें एक हज़ार कवियों का उल्लेख है। ये कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि हिंदी साहित्य का इतिहास जो कि रामचंद्र शुक्ल का है उसमें कितने कवियों का उल्लेख है, तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक हज़ार कवि है। <clears throat> देखिए ये कब लिखा गया? उन्नीस सौ उनतीस में हिंदी शब्द सागर की भूमिका के संदर्भ में इसको लिखा गया था। अब यहां से कई बार क्वेश्चन क्या क्या पूछा जाता है कि हिंदी जो शब्द सागर है उसको निर्माण करने में प्रमुख तीन साहित्यकारों का योगदान है, उनके कौन-कौन से नाम है। ध्यान यहाँ से क्वेश्चन काफी पूछा गया है कि हिंदी शब्द जो सागर है इसके निर्माण में कौन-कौन से विद्वानों का, कौन-कौन से साहित्यकारों का उल्लेख है। तब आ जाता है बाबू श्याम सुंदर दास, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और रामचंद्र वर्मा। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, यहाँ से बहुत पूछा गया, ध्यान रखिएगा। इस पुस्तक में कितने कवियों का उल्लेख है, मैंने अभी इसे पूर्व में बताया था, यहाँ पर एक हजार कवियों का उल्लेख किया गया है। कवियों की संख्या की अपेक्षा इसमें उनके साहित्यिक जो क्षेत्र है, किसने किस साहित्य की किस लेवल पे लिखा है, इस बात की ज्यादा चर्चा की गई है कि किस कवि ने कौन से बिंदु को स्पर्श किया है अपनी लेखनी के माध्यम से। अगला पॉइंट इसमें बहुत देखिए, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि रामचंद्र शुक्ल का इतिहास अक्सर जो पढ़ाया जाता है, अक्सर जो क्वेश्चन है वो यहीं से बना करते हैं। तो इन्होंने ये कहा था कि ये कवियों की काव्य जो निरूपण है, ये काव्य निरूपण में ये कौन सा दृष्टिकोण अपनाया गया है, तो यहाँ पर है आधुनिक समालोचनात्मक दृष्टिकोण अपनाया गया है। यानी इस ग्रंथ में कवियों का जो मूल्यांकन करने के लिए काव्य, उनकी प्रक्रिया, उनका दर्शन, उनकी थॉट प्रोसेस, उसका जो मूल्यांकन किया गया है उसके लिए हमारा जो दृष्टिकोण है वो है आधुनिक समालोचनात्मक दृष्टिकोण है। साथ ही अगला पॉइंट है कि इसमें उनकी सारी जो जिन राइटरों का जिक्र किया गया है उसकी कृतियों का वैज्ञानिक विश्लेषण किया गया है। क्या है? कवियों, लेखकों की जो विधा है, उनकी लेखन है, उनकी शब्दावलियां हैं, लिखने का तरीका है, इसका वैज्ञानिक विधि से क्या किया गया है? विश्लेषण किया गया है। साथ ही केदारनाथ पाठक, एक नाम आता है कि इस जो ग्रंथ जब रामचंद्र शुक्ल लिख रहे थे तो जो हेल्प किया था, तो उस हेल्प करने वाले व्यक्ति का नाम था केदारनाथ पाठक। यानी रामचंद्र शुक्ल ने अपना जो हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा उसमें एक और व्यक्ति का नाम जुड़ेगा जिसके सहयोग से ये लिखना संभव हुआ, और वो थे केदारनाथ पाठक। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, देखिए अब वो कहते भी हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि मैंने अपने जो रीति काल के कवियों को जो लिया है वो मिश्र बंधु विनोद नामक पुस्तक से लिया है, उससे काफी कच्चा चिट्ठा मैंने लिया है। तो इस ग्रंथ को बनाने में, लिखने में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चार ग्रंथों की आपकी सहायता ली है। कौन सी है? एक तो मिश्र बंधु विनोद था जो कि मिश्र बंधु ने लिखा, दूसरा है हिंदी कोविंद रत्नमाला जो कि बाबू श्याम सुंदर दास ने लिखा, और कविता कौमुदी है वो है राम नरेश त्रिपाठी की, और ब्रज माधुरी सार है वियोगी हरि। ये चार जो, जो चार आपकी जो रचनाएं हैं इसका प्रयोग रामचंद्र शुक्ल ने अपनी पुस्तक हिंदी साहित्य की, हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखने में प्रयोग किया है। साथ ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कवि व्रत संग्रह, कवि व्रत संग्रह की संज्ञा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किसको दी थी? कवि व्रत संग्रह की शुक्ला, कवि व्रत संग्रह में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस किस को शामिल किया था? सबसे पहले जो शामिल किया गया था वो किया था शिव सिंह सेंगर को। किनको? शिव सिंह सेंगर को। दूसरे नंबर पर उन्होंने शामिल किया था जॉर्ज ग्रियर्सन को, और तीसरे नंबर पर मिश्र जो भाई हैं, मिश्र बंधु हैं, उनको शामिल किया गया था। तो संयुक्त रूप से इन तीनों को, शिव सिंह सेंगर, जॉर्ज ग्रियर्सन और मिश्र बंधुओं को कवि व्रत की संज्ञा आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दी थी। ये कई बार क्वेश्चन आया भी है। अब आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, यानी आचार्य हजारी प्रसाद जो द्विवेदी हैं वो रामचंद्र रामचंद्र शुक्ल की बहुत ही वैज्ञानिक और अवधारणाओं को उन्होंने खंडित किया और आलोचना दृष्टि से उनको शोधित भी किया था। तो आचार्य हजारी प्रसाद जो द्विवेदी हैं, इनका जन्म कहाँ है? 1907 में है। जन्म स्थान आपका छपरा जिला में है, बलिया और <coughs> छपरा में हुआ, और मृत्यु है जो उनकी वन उन्नीस सौ उनासी में, उन्नीस सौ मई उन्नीस सौ उनासी को हुई थी।
अब देखिए, इनकी तीन रचनाएँ बहुत महत्वपूर्ण हैं। कौन कौन सी रचनाएँ महत्वपूर्ण है? ध्यान रखिए, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य की भूमिका और हिंदी साहित्य का आदिकाल, ये तीनों के तीनों इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो लिखी गई थी वो लिखी गई थी कौन सी? हिंदी साहित्य की भूमिका। अब इस पुस्तक में मतलब इन तीनों पुस्तकों से हमारे कौन कौन से क्वेश्चन अब तक पूछे गए हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी आचार्य रामचंद्र शुक्ल रामचंद्र शुक्ल के सबसे बड़े आलोचक माने जाते हैं। उन्होंने उनकी कई अवधारणाओं को खंडित किया था और अपनी नई सिद्धांतों को क्या किया, प्रस्तुत किया था। इन्होंने सबसे पहला महत्वपूर्ण है कि वीर गाथा काल को इन्होंने आदिकाल कहा। यह भी कई बार क्वेश्चन आया कि किसने वीर गाथा काल, जो रामचंद्र शुक्ल ने जिसे वीर गाथा काल कहा उसे आदिकाल किसने कहा, तो उसका आंसर हो जाएगा आचार्य हजारी प्रसाद हजारी प्रसाद द्विवेदी। इन्होंने आदिकाल को अत्यधिक विरोधों एवं व्याघातों का युग भी कहा था। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन है कि अत्यधिक किसको, अत्यधिक नोट कर लीजिएगा, अत्यधिक विरोधों, क्योंकि कुछ चीजें आपको नोट करनी चाहिए, विरोधों एवं व्याघातों एवं व्याघातों व्याघातों का युग कहा था। क्या कहा था? व्याघातों का युग कहा था। और चूँकि ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के अध्यक्ष भी रहे, नागरी प्रचारिणी सभा की जो पत्रिका थी उसका संपादन भी किया और लखनऊ विश्वविद्यालय ने इनको डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की उपाधि दी थी। तो इनको पद्म भूषण भी मिला। तो कहने का मतलब है यहाँ से इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इससे जो मैंने आपको बताई है कि वीर गाथा काल को आदिकाल किसने कहा, अत्यधिक विरोधों एवं व्याघातों का युग किसने कहा, ये बहुत बहुत क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएँगे। अगला देखते हैं, उसमें आते हैं डॉक्टर नागेंद्र। डॉक्टर नागेंद्र का जो उन्होंने हिंदी साहित्य का बृहद इतिहास लिखा था, उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रकाशित हुआ था और इनकी जो पीएचडी थी वो थी रीति काव्य की भूमिका और महाकवि देव। ये जो विषय था ये, इस पर इन्होंने क्या किया, अपनी 1948 में पीएचडी कंप्लीट की थी। हिंदी साहित्य का इतिहास, हिंदी साहित्य का बृहद इतिहास। यहाँ से तो जा, अब डॉक्टर राम कुमार वर्मा, यहाँ यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। डॉक्टर राम कुमार वर्मा 15 सितंबर 1905 को इनका जो जन्म हुआ और 1990 में इनकी डेथ हुई, यानी 1905 में जब बंगाल विभाजन चल रहा है और 1990 में क्या है, उनकी मृत्यु हुई है। इन्होंने जन्म है सागर जिला मध्य प्रदेश में आता है और हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसलिए आप इसे नोट कर सकते हैं कि हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास किसने लिखा, तो उसका आंसर हो जाएगा कौन, डॉक्टर राम कुमार इनके हालाँकि ये अधूरी रचना है क्योंकि इन्होंने जो छः सौ तिरानवे से लेकर के सोलह सौ तिरानवे तक का ही जो कवियों का जो है वो उल्लेख किया है। तो <clears throat> ये कैसी है, एक अधूरी रचना है। तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा, डॉक्टर राम कुमार वर्मा से काफ़ी क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। सबसे पहली बात है इनका, इन्होंने कब से कब तक का साहित्य का समय शामिल किया है, छह सौ तिरानवे से लेकर के सोलह सौ तिरानवे के बीच की अवधि का है। इन्होंने शुक्ल के जो वीर गाथा काल है, ध्यान रखना ये वीर गाथा काल को इन्होंने चारण काल कहा। क्या कहा? चारण काल कहा। वीर गाथा काल को इन्होंने क्या कहा? चारण काल कहा। साथ ही उससे जो पूर्व जो काल था, जो उससे जो पूर्व का काल है उसको उन्होंने संधि काल कहा। यानी चारण काल से पहले क्या है? संधि काल। तो क्वेश्चन पूछ लेता है कि रामचंद्र शुक्ल ने जिसे वीर गाथा काल कहा उसे डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने क्या कहा? तो आंसर हो जाएगा चरण काल है। और उससे पहले का जो काल है उसे वो उन्होंने बोला संधि काल। तो आ, ये छोटी छोटी सी बातें हैं और लेकिन बट अब चूँकि जो आधे जहाँ से हमारा हिंदी स्टार्ट होती है उससे पहले अपभ्रंश और अवहट्ट का हमें साहित्य देखने को मिलता है। तो ये अपभ्रंश पर उन्होंने ज़्यादा फोकस किया अपने आप को। तो अपभ्रंश की बहुत सारी सामग्री को समेटे हुए उन्होंने कहा कि भैया जो अपभ्रंश के जो पहले कवि हैं स्वयंभू, देखिए क्या हुआ, इन्होंने जो अपभ्रंश के जो पहले कवि थे स्वयंभू, उनको हिंदी का पहला कवि मान लिया। ये क्वेश्चन कई बार आता है कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा के अनुसार हिंदी के पहले कवि कौन है? स्वयंभू हैं। स्वयंभू वास्तव में क्या है? अपभ्रंश के पहले कवि हैं। लेकिन जब बात आ जाए कि हिंदी के पहले कवि कौन है, हिंदी के डॉक्टर राम कुमार वर्मा के अनुसार, ध्यान रखना, डॉक्टर राम कुमार वर्मा के अनुसार हिंदी के पहले कवि कौन है, तब उसका जो आंसर आएगा वो आएगा स्वयंभू। ठीक है ना। अब इन्होंने जो भक्ति काल है, भक्ति काल में हम जानते हैं, आगे मैं पढ़ाऊँगा अभी भक्ति काल को, इसमें दो शाखाएँ थी, एक थी निर्गुण शाखा थी, एक थी सगुण शाखा थी। ठीक है, तो जो निर्गुण शाखा की जो ज्ञानाश्रयी काव्य है, ज्ञानाश्रित जिसके प्रतिनिधि आपके कबीरदास जी हैं, उनको इन्होंने संत काव्य कहा। क्या कहा इन्होंने? जो ज्ञानाश्रयी शाखा थी उसको क्या कहा? संत काव्य कहा। और दूसरी थी प्रेमाश्रयी शाखा, प्रेमाश्रयी काव्य है, और जो प्रेमा, जो प्रेम से संबंधित जो काव्य था उसको उन्होंने क्या, सूफी काव्य कहा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा कि ये दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि संत काव्य किसको कहा है, इन्होंने ज्ञानाश्रयी शाखा को कहा है, और जो प्रेमाश्रयी शाखा है उसको उन्होंने कहा है सूफी काव्य कहा है। ध्यान रखिए जो निर्गुण शाखा है वो दो भागों में बटी हुई है, एक ज्ञान मार्गी है, एक प्रेम मार्गी है। ज्ञान मार्गी को हम ज्ञानाश्रयी बोलते हैं और प्रेम मार्गी को हम प्रेमाश्रयी बोलते हैं। ये इन्होंने जो अपनी पहली कविता देश सेवा लिखी थी, इन्होंने अपनी जो पहली कविता देश सेवा लिखी थी और इसके लिए उनको क्या किया था, इक्यावन रुपए का पुरस्कार भी मिला था। ये भी क्वेश्चन आता है कि इनकी पहली जो है और मात्र सत्रह साल इनकी जो एज थी वो कितनी थी? सत्रह साल थी। अगले जो हिंदी साहित्य के इतिहास में जो नाम आता है वो डॉक्टर राम शंकर शुक्ल रसाल का आता है। इन्होंने भी लिखा हिंदी साहित्य का इतिहास जो कि 1931 में प्रकाशित हुआ। इन्होंने आदिकाल को जय काव्य काल कहा है। ये इंपॉर्टेंट है, मैंने वो हाईलाइट कर रखा है जो इंपॉर्टेंट है कि आदिकाल को जयकाव्य काल किसने कहा और रीति काल को कला काल किसने कहा। रीति काल को जो कला काल किसने कहा, ये डॉक्टर राम शंकर शुक्ल हो जाएँगे रसाल। अन्य इनकी रचनाएँ हिंदी साहित्य प्रकाश 1931 में और साहित्य परिचय 1931। ध्यान रखिए जो एडेड वाले हैं और TGT वाले हैं इनमें रचनाएँ बहुत ज़्यादा पूछी जाती हैं, एक एक रचना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने काफ़ी जगह से कलेक्शन करके आपके पास प्रस्तुत किया है। हाँ, बहुत सी इसमें किताबों का सार है और जिसको ये नोट्स चाहिए तो वो मेरे नंबर पर संपर्क कर सकता है, eight six zero four nine eight seven eight one six. ध्यान रखना नोट्स के लिए। और हम जो हिंदी साहित्य के लिए TGT PGT के लिए पेड ग्रुप चलाते हैं, क्योंकि भैया देखिए संसाधनों को चलाने के लिए कुछ ना कुछ आर्थिक की आवश्यकता पड़ती है, तो हमारा जो पेड ग्रुप है आप इस पे जा कर के मैसेज कर सकते हैं और आपको लिखना है ज्वाइन हिंदी। अब आपका जो भी एडमिशन लेना हो, चाहे PGT लेना हो, चाहे TGT लेना हो और चाहे एडेड वाला लेना हो, आप लिख के हमको मैसेज कर देंगे और इसका जो सारी जो जानकारी है आपको मोबाइल पर दे दी जाएगी। अगले हमारे जो हैं वो हैं गणपति चंद्रगुप्त। गणपति चंद्रगुप्त का जो जन्मकाल है 15 जुलाई 1928 को हुआ था और इनकी बहुत महत्वपूर्ण पुस्तक है यह है हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास। ये दो खंडों में प्रकाशित हुआ था। हिंदी साहित्य का वैज्ञानिक इतिहास ये दो खंडों में प्रकाशित हुआ था। ध्यान रखना वैज्ञानिक इतिहास की बात कर रहा हूँ और पहली बार ये छपी थी 1965 में। अब यहाँ से कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इनके द्वारा भक्तिकालीन साहित्य है, यानी जो भक्तिकालीन जो साहित्य है को तीन श्रेणियों में बांटा गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ आपको, यहाँ से क्वेश्चन बने हैं कि कितने इन्होंने जो भक्तिकालीन साहित्य को कितने भागों में बांटा, तीन श्रेणियों में बांटा। पहला कौन सा था? एक थी धर्म आश्रित। पहला कौन सा है आपका? धर्म आश्रित है। दूसरा है राज्य आश्रित। कौन सा है? राज्य आश्रित काव्य है। और तीसरा है लोक आश्रित काव्य है, लोक जनजीवन से संबंधित काव्य है। तीन एग्जैक्ट एग्जैक्ट नाम याद करने हैं आपको, धर्माश्रित काव्य, राजाश्रित काव्य और लोकाश्रित काव्य है। इन्होंने शालिभद्र सूरी, जो शाली जो जैन मुनि हैं, जैन धर्म के जो रचनाकार हैं, साहित्यकार हैं, जैन मुनि हैं, इन्होंने हिंदी साहित्य का पहला कवि माना। ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछ लेता है तो ये जब एक विशेष वाली चीज आ जाती है तब आपके लिए ये नोट कर सकते हैं।
इन्होंने शुक्ल के जो रामचंद्र शुक्ल के काल विभाजन को नहीं माना था, उन्होंने उसको उससे ये असहमति प्रकट की थी। इनके जो अन्य जो रचना है वो रस सिद्धांत का पुनरावलोकन, महादेवी नया मूल्यांकन, भारतीय एवं पाश्चात्य काव्य सिद्धांत, हिंदी साहित्य का विकास और आदिकाल की प्रमाणिक रचनाएँ। ठीक है, ये ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इससे ऊपर वाला शालिभद्र सूरी यानी हिंदी साहित्य का जो पहले कवि हैं, ये कौन है, ये किसने माना, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाएगा। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। हम इसकी एक एक चीज़ बारीकियों को पुनः जब हमारा जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, हम टेस्ट लेंगे, उसका जब हम वीडियो बना के लेके आएंगे, उसमें आपको एनालिसिस बताएंगे कि मैंने किस पॉइंट पे क्या पढ़ाया था, कहाँ कहाँ से कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था। ध्यान रखिएगा, TGT PGT हो चाहे वो एडेड हो, ये अगर इस टॉपिक से आएगा तो मेरी संभावना है कि इस बारे वीडियो लेक्चर से जरूर पूछा जा सकता है। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी कोई वीडियो आपको मिले तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो हमारा जो व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप मैसेज कर सकते हैं और TOPPERS CLUB IAS ACADEMY जो मोबाइल ऐप है उसे डाउनलोड कर लीजिए ताकि आपको वहाँ नोट्स मिलते रहें। धन्यवाद।